पंजाब कांग्रेस का मसला सुलझाते सुलझाते प्रियंका और सोनिया गांधी के रिश्तों में अब दरार पड़ती दिखाई दे रही है। जी हां, आपको बता दें कि ये इन दिनों काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में छाया हुआ है कि क्या सिद्धू की वजह से प्रियंका और सोनिया गांधी के रिश्तों में दरार पड़ती दिखाई दे रही है। अगर देखा जाए तो एक तरफ सोनिया गांधी का साथ कैप्टन अमरिंदर को है तो वहीं सिद्धू का साथ priyanka gandhi को है। यानी कि प्रियंका और सोनिया अब दोनों अलग-अलग बढ़ते नजर आ रहे हैं और सिद्धू और कैप्टन के भविष्य पर भी खतरा मंडराता दिखाई दे रहा है। पंजाब कांग्रेस में करीब दो महीने से चल रही उथल-पुथल के बीच अब मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर और पूर्व कैबिनेट मंत्री navjot singh sidhu के भविष्य का फैसला इसी सप्ताह होने के आसार दिखाई दे रहे हैं। दोनों नेताओं का राजनीतिक भविष्य सोनिया गांधी और priyanka gandhi के हाथ में है। दरअसल कैप्टन अमरिंदर सोनिया गांधी के करीबी बताए जाते हैं, जबकि सिद्धू को priyanka gandhi का खास माना जा रहा है। यही वजह थी कि सिद्धू तीस जून को राहुल प्रियंका से मिलने गए थे, जबकि कैप्टन ने सोनिया गांधी से मुलाकात की। कैप्टन अमरिंदर ने बीते दिनों सोनिया गांधी के साथ मुलाकात के बाद कहा कि पार्टी अध्यक्ष जो भी फैसला लेंगी उन्हें स्वीकार होगा। खास बात यह भी है कि उन्होंने कांग्रेस अध्यक्ष का जिक्र किया, हाई कमान का नहीं, जिसमें राहुल समेत सीनियर लीडरशिप को भी गिना जाता है। इससे ऐसा लगता है कि उनकी बात सुनी गई है। गौरतलब है कि प्रियंका और rahul gandhi कैप्टन की बजाय सिद्धू पर दांव खेलना चाहते हैं। यही वजह रही कि अमरिंदर की मुलाकात से ठीक पहले rahul gandhi अध्यक्ष सोनिया गांधी से मुलाकात करने गए थे। कई वरिष्ठ नेता हाईकमान के फैसले का इंतजार तो कर ही रहे हैं, मगर आगामी चुनाव में पार्टी की कारगुजारी को लेकर भी स्थिति दिखती नजर आ रही है। वहीं एक वरिष्ठ नेता का कहना है कि दो साल संयम रखने के बाद सिद्धू ने जैसी बयानबाजी अपनी ही सरकार के मुखिया के खिलाफ की है, उसके बाद उन्हें बड़ा पद भी मिलता है तो पार्टी को नुकसान की भरपाई संभव नहीं है, जो वह अब तक कर चुके हैं। सिद्धू अकेले ही नहीं, बल्कि यदि कैप्टन अमरिंदर के साथ वह मिलकर भी चले तो ऐसा कतई नहीं लगता कि दोनों नेता भी इस नुकसान की पूर्ति कर पाएंगे। कैप्टन और सिद्धू दोनों ही पार्टी के पंजाब में वरिष्ठ नेता हैं। हालांकि राजनीतिक व प्रशासनिक अनुभव के मामले में अमरिंदर सिद्धू से कहीं आगे हैं। दोनों में यदि कुछ कमियां हैं तो कई खासियत भी हैं, जिससे आसपास राज्य में पार्टी के बाकी नेता भी ठहरते हैं। पंजाब में केवल कांग्रेस को ही नज़रअंदाज नहीं किया जा रहा है, बल्कि हर कोई अकाली दल, आम आदमी पार्टी व भाजपा की गतिविधियों की बजाय इन दोनों पर ही नज़र बनाए हुए हैं। कैप्टन अमरिंदर navjot singh sidhu से इक्कीस साल बड़े हैं। जब सिद्धू पैदा भी नहीं हुए थे तब कैप्टन अमरिंदर ने भारतीय सेना में सेवा शुरू कर दी थी।
सिद्धू वर्ष 2004 में पहली बार सांसद बने, जबकि अमरिंदर उनसे ठीक 24 साल पहले वर्ष 1980 में ही सांसद चुने जा चुके थे। captain amarinder singh कितने भी किनारे किए जाएं मगर अपनी नेता सोनिया गांधी के खिलाफ नहीं जाते। तो दूसरी ओर सिद्धू 1996 में अपने तत्कालीन कप्तान मोहम्मद अजहरुद्दीन के प्रति असंतोष जताकर टीम को मझधार में छोड़कर इंग्लैंड दौरे से लौट आए थे। अमरिंदर लेखक हैं, अब तक कई पुस्तकें भी लिख चुके हैं। अगर देखा जाए तो जिस तरह से कैप्टन और navjot singh sidhu में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, और सबसे बड़ी बात तो यह है कि कैप्टन अमरिंदर ने कभी भी सोनिया के खिलाफ जाकर काम करने का कोई भी कदम नहीं उठाया। तो वहीं अगर देखा जाए तो navjot singh sidhu सोनिया के नहीं बल्कि प्रियंका और rahul gandhi के करीबी माने जाते हैं। अगर देखा जाए तो उम्र में कैप्टन सिद्धू से बड़े तो हैं ही, इसके साथ ही साथ राजनीति का तजुर्बा भी बहुत ज़्यादा कैप्टन को है। अगर बात करें तो कैप्टन अमरिंदर कहीं ना कहीं ये कोशिश करते नज़र आ रहे हैं कि पंजाब सरकार में स्थितियां सब कुछ ठीक हो जाएं और पंजाब में कांग्रेस की एक बार फिर पूरी तरह से जीत हो। लेकिन कहीं ना कहीं सिद्धू अपने समर्थकों के साथ जिस तरह से अड़चन डालने की कोशिश कर रहे हैं, इसका साफ मतलब ये पता चल रहा है कि सिद्धू अब पूरी कोशिश करते दिखाई दे रहे हैं कि किसी भी तरह से स्थितियों को अलग किया जाए। हालांकि अगर बात करें navjot singh sidhu के तेज़ तर्रार भाषण के लिए पंजाब के बाहर भी उनके कई मुरीद हैं। उनके जैसे मुहावरे, शायरी से सजी लक्ष्यदार भाषण शैली किसी के पास नहीं है। 3 बार लोकसभा, एक बार राज्यसभा और एक बार विधायक चुने गए हैं। कुछ अकाली नेताओं के साथ टीके मतभेद भाजपा नेतृत्व नहीं सुलझा पाया तो पार्टी ही छोड़ दी। जनता में ईमानदार छवि बनाए रखने में अब तक कामयाब रहे। कांग्रेस में आने के महज 4 साल के अंदर ही captain amarinder singh को चुनौती पेश की गई। अगर देखा जाए तो कैप्टन अमरिंदर आम लोगों से मिलना तो दूर, पार्टी सांसदों मंत्रियों तक से दूरी बनाकर रखते हैं। कुछ खासम खास लोगों से घिरे रहने के आरोप उन पर पूर्व सरकार की तरह ही इस बार भी लगे। पहले जैसे तेवर उनके कार्यकाल में नज़र नहीं आते। अन्य नेताओं की तरह हर बार वो बाहर निकल ही जाते हैं। केवल चुनाव के समय ही सरगर्म होने का आरोप है। अगर देखा जाए तो जिस तरह से navjot singh sidhu की अगर बात करें तो उन्होंने जिस तरह पार्टी के खिलाफ भी कई बार बयानबाजी की थी, इससे भी पार्टी को बहुत बड़ा झटका लगा था। यही वजह है कि कहीं ना कहीं स्थितियां इतनी अलग हो गई थी कि वो फिलहाल संभलते दिखाई नहीं दिए। navjot singh sidhu की अगर बात करें तो सवा दो साल मंत्री रहने के अलावा खास प्रशासनिक अनुभव उन्हें नहीं है। संगठन चलाने के अनुभव की कमी है। पार्टी के लिए प्रचार के अलावा कुछ नहीं किया। 2014 के लोकसभा चुनाव में टिकट कटी तो अमृतसर में अरुण जेटली के चुनाव प्रचार से दूर रहे। तत्कालीन विधायक उनकी पत्नी नवजोत कौर के हलके अमृतसर पूर्वी से जेटली को जब करीब 28,000 वोट मिले और उनके मुकाबले अमरिंदर को साठ हज़ार से अधिक वोट, इससे पता चल रहा था कि किस तरह अमरिंदर भारी पड़ते दिखाई दिए। हालांकि अगर बात करें तो कहीं ना कहीं सिद्धू की वजह से अब सोनिया और प्रियंका में जो दूरियां आ गई हैं, कहीं ऐसा ना हो यही दूरियां आने वाले समय में पार्टी में बड़े स्तर पर दिखाई दे। हालांकि अगर बात करें तो फिलहाल priyanka gandhi ही अपने मन मुताबिक काम करती दिखाई दे रही हैं, तो वहीं sonia gandhi भी अपने मन मुताबिक काम करती दिखाई दे रही हैं। कुल मिलाकर देखा जाए तो जिस तरह से सोनिया और प्रियंका में दरार आई है, इसका बहुत बड़ा फ़र्क पार्टी पर पड़ सकता है और चुनाव पर भी देखने को मिलेगा। हालांकि अगर बात करें पंजाब में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव को जीतने के लिए priyanka gandhi पूरी तरह जोर लगाती दिखाई दे रही हैं। इसके साथ ही साथ कांग्रेस के नाराज़ नेताओं को मनाने का काम भी किया जा रहा है, लेकिन सिद्धू की वजह से जिस तरह मामला फंसता दिखाई दे रहा है, इससे पूरी तरह स्थितियां अलग हो चुकी हैं। हालांकि अगर बात करें तो navjot singh sidhu और कैप्टन के बीच कहीं ना कहीं जो मुकाबला देखने को मिल रहा है, ये मुकाबला अब आगामी समय के अंदर बहुत बड़ा कदम उठाने को मिल सकता है। वैसे आपको बता दें कि फ़िलहाल सिद्धू और कैप्टन के बीच की स्थिति ये बताती है कि कहीं ना कहीं कैप्टन और सिद्धू अब दो मुहाने पर आकर खड़े हो गए हैं। या तो कांग्रेस पार्टी आलाकमान sonia gandhi पंजाब कांग्रेस में कैप्टन को ही बने रहने दें, या फिर पार्टी महासचिव priyanka gandhi सिद्धू पर बड़ा दांव खेले। ऐसे में सोनिया और प्रियंका की स्थिति पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं और सोनिया प्रियंका के राजनीतिक भविष्य पर भी सवाल खड़े होते दिखाई दे रहे हैं। SPN9news room की रिपोर्ट।